हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम कंप्यूटर टॉपिक कर रहे हैं जिसमें है हार्डवेयर एंड software. सबसे पहले देखिए सिस्टम। सिस्टम क्या है? सिस्टम ऐसे साधारण घटकों का समूह है जो क्या मिलजुल कर कोई विशेष जो पर्पज़ होता है उसकी पूर्ति के लिए काम करता है। कंप्यूटर सिस्टम क्या है? दो तरह से होता है, हार्डवेयर एंड software. हार्डवेयर में कितनी प्रोसेसिंग है, हार्डवेयर के कितने पार्ट हैं? Input, output, storage, CPU. Input, output, storage, CPU. CPU क्या है? Central processing unit. CPU को क्या बोला जाता है? कंप्यूटर का माइंड। कंप्यूटर का मस्तिष्क पूछा जाए कौन है? सीपीयू। हार्डवेयर देखिए क्या होता है। हार्डवेयर कंप्यूटर की वे डिवाइस, ऐसी डिवाइस जिनको क्या है हम अपने हैंड से या टच भी कर सकते हैं और उनको अपनी आईज की हेल्प से वॉच भी कर सकते हैं। मतलब ऐसी कंप्यूटर की डिवाइस जिसे हम टच कर सकते हैं एंड वॉच कर सकते हैं, वो क्या कहलाता है? हार्डवेयर। कंप्यूटर एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसा प्रोसेस है जो क्या है, पांच तरह से कार्य करता है। कितने? पांच मुख्य कार्य करता है। कौन सा? एक तो input, storing, processing, output, controlling. Input मतलब जो भी हम उसके अंदर डालते हैं वो अपने अंदर ग्रहण करता है। स्टोरिंग फिर उसको सेव करता है, कहाँ पर? मेमोरी के रूप में। फिर क्या, जब हमें कुछ काम करना होता है तो वो प्रोसेसिंग में लेता है और आउटपुट हमें बाहर चाहिए वो प्रिंट वगैरह तो वो हमें आउटपुट देता है। मतलब उन सब प्रक्रियाओं को क्या करता है, वो कंट्रोल करता है, नियंत्रण करता है। ओके फ्रेंड्स, देखिए operating system. Operating system, operating system software का क्या है, एक ऐसा समूह है जो क्या करता है, आंकड़ों मतलब डाटा एवं निर्देश, डाटा और इंस्ट्रक्शन जो होती है उसको संचरण को नियंत्रित करता है। डाटा एंड इंस्ट्रक्शन को कलेक्ट करके वो कंट्रोल करता है। ओके फ्रेंड्स, आपसे पूछा जाए ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, जिसके अंदर क्या है, software का एक ऐसा समूह है जो क्या करता है, आंकड़ों को मतलब डाटा एंड इंस्ट्रक्शन को कलेक्ट करके नियंत्रित करता है। हार्डवेयर और एवं software के बीच सेतु पुल का कार्य करता है। कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। आपसे पूछा जाए हार्डवेयर और software के बीच में पुल का कार्य कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम। हार्डवेयर और software के बीच में ऑपरेटिंग सिस्टम कैसा कार्य करता है? पुल का, सेतु का। और क्या है, कंप्यूटर का एक ये महत्वपूर्ण तत्व है, घटक है, इसके बिना क्या है, कोई भी प्रोसेस अच्छे से नहीं चल सकती।
ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर का मेरुदंड होता है। जैसे एक इंसान की जो बॉडी है उसके अंदर क्या है, रीढ़ की हड्डी हमारा मेरुदंड होती है, पूरे उसके ऊपर डिपेंड होता है शरीर। उसी तरह से कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम ही उसका मेरुदंड है, उसके ऊपर वो डिपेंड है, जो क्या है, software व हार्डवेयर को नियंत्रण में रखता है। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम काम नहीं करेगा तो हम कुछ भी उसको काम नहीं कर पाएंगे, कंप्यूटर में software हार्डवेयर कुछ भी काम नहीं हो पाएगा। ओके फ्रेंड्स, देखिए DOS, D O S, Unix, Windows, Mac क्या है ये ऑपरेटिंग सिस्टम, और लिनक्स क्या है, इसके कुछ पार्ट हैं अलग अलग तरह से, किस चीज़ के, ऑपरेटिंग सिस्टम के। अब पाइथन क्या है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अगर आपसे पूछा जाए पाइथन क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी है, क्या है, पाइथन। आपसे पूछा जाए डोस, यूनिक्स, विंडोज, मोक, ये क्या है, operating system. Okay friends, hardware हमने कंसेप्ट क्लियर कर लिया कि जिसको हम देख व छू सकते हैं। हार्डवेयर के पार्ट कितने थे, four, input, output, CPU and storage. सबसे पहले हम कर रहे हैं इनपुट डिवाइस। ओके फ्रेंड्स, जिन उपकरणों की मतलब जिन डिवाइस की हेल्प से, मदद से कंप्यूटर को डाटा व इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, जिन उपकरण, जिन डिवाइस की हेल्प से कंप्यूटर को क्या करते हैं हम डाटा भी देते हैं और इंस्ट्रक्शन भी देते हैं, वो क्या होते हैं, इनपुट डिवाइस। डाटा को बाइनरी कोड में चेंज करके सीपीयू में भेज देता है, कौन, इनपुट डिवाइस। अगर आपसे पूछा जाए कि डाटा को बाइनरी कोड में चेंज करके कहाँ भेजा जाता है, सीपीयू में। डाटा को सीपीयू में किस रूप में भेजा जाता है, तो बाइनरी कोड में। ओके फ्रेंड्स, इनपुट डिवाइस पूछी जाए आपसे कितने प्रकार की होती है, इसके टाइप कितने हैं, two, online and offline, online and offline. अब इनपुट डिवाइस में देखिए कीबोर्ड आता है। कीबोर्ड क्या है, इंपॉर्टेंट डिवाइस है कंप्यूटर की। इसका यूज क्या करते हैं हम, अल्फा न्यूमेरिक डाटा, जो भी हमने वर्ड या कोई भी नंबर लिखने हैं वो कीबोर्ड की हेल्प से लिखते हैं, और सिंबल और कोई भी मतलब प्लस माइनस करना है तो उसको इनपुट की हेल्प, इनपुट करना हो उसके अंदर कंप्यूटर के अंदर, तो वो किससे, कीबोर्ड की हेल्प से हम करते हैं। इस पर जो बटन होते हैं, कीबोर्ड के ऊपर जो बटन होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, कीज। कीज को दबाकर टेक्स्ट को इनपुट किया जाता है। अब हमने कुछ भी राइट करना है तो हम कीबोर्ड के ऊपर जो कीज होती है उनको क्लिक करते हैं और जो भी टेक्स्ट हमने लिखना है वो हम राइट करते हैं। अब कीज आपसे पूछा जाए कितनी होती हैं तो 101। अब आपसे पूछा जाए कि कीबोर्ड किस तरह की डिवाइस है, ऑनलाइन है offline, online input device.
Online input device. Mouse mouse भी क्या है? एक इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस जो क्या कर्सर या पॉइंटर को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए करते हैं। अब देखिए कुछ एक पॉइंटर, एक कर्सर सा जो क्या ब्लिंक करता रहता है, जिसको क्या है माउस की हेल्प से कभी इधर ले जाते हैं, कभी जहाँ पे भी हमें क्लिक करना होता है उसकी साइड पर ले जाते हैं। माउस का यूज़ कंप्यूटर में क्या करते हैं, ग्राफिक्स की सहायता से इंस्ट्रक्शन देने के लिए करते हैं। इसकी सहायता से ग्राफिक्स की क्या करने के लिए, इंस्ट्रक्शन देने के लिए। ओके फ्रेंड्स, अब है हमारी next input device scanner. Scanner क्या है? एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है। ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस आपसे पूछा जाए ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस कौन सी है? स्कैनर। कौन सी है? स्कैनर। जो इमेज को क्या करता है स्कैनर? इमेज को इलेक्ट्रॉनिक्स रूप में बदलने के लिए जो स्कैनर होता है उसमें क्या वो करता है? प्रकाश, एक लाइट को इनपुट की तरह यूज करता है। अब आपसे पूछा जाए इमेज को इलेक्ट्रॉनिक्स रूप में बदलने के लिए किस चीज़ को वो इनपुट की तरह यूज़ करता है? प्रकाश को। ओके फ्रेंड्स, और क्या करता है वो फिर उस इमेज को, चित्र को डिजिटल, मतलब डिजिटल रूप में बदलने के बाद कंप्यूटर में भेज देता है। अब हमारे पास कोई एक फ़ोटो है पुरानी और हमें उसको बड़ी बनवाना है, तो फोटोग्राफर क्या करते हैं, पहले उस फोटो को स्कैन करते हैं। किसकी हेल्प से? स्कैनर की हेल्प से। तो वो क्या करते हैं, स्कैनर, स्कैनर को अंदर, स्कैनर के अंदर इमेज को वो रखा जाएगा। फिर वो इलेक्ट्रॉनिक्स रूप से क्या है, स्कैनर के अंदर एक लाइट सी है जो मर्ज करती है और वो उस तरह से वो इनपुट की तरह यूज़ करके डिजिटल रूप में कंप्यूटर में वो सेंड कर देता है। हमारी जो भी पिक्चर है उसको, जो भी हमारे डॉक्यूमेंट्स है उसको कंप्यूटर में भेजता है। स्कैनर क्या है, एक ऑनलाइन डिवाइस है, ऑनलाइन इनपुट डिवाइस है। ओके फ्रेंड्स, अब उसके बाद है हमारी इनपुट डिवाइस माइक्रोफोन। क्या है? माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या करता है, जो भी साउंड होती है, ध्वनियाँ होती है, उसको कंप्यूटर में डालने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, माइक्रोफोन का। किसका यूज़? माइक्रोफोन का। किसके लिए? साउंड्स को कंप्यूटर में डालने के लिए। साउंड्स को कंप्यूटर में डालने के लिए हम करते हैं माइक्रोफोन का यूज़।
लाइट पेन लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है हमारी। जैसे क्या काम करती है ये? सी आर टी स्क्रीन पर लाइन और फिगर्स बनाने के लिए। एक स्क्रीन है सी आर टी की, उस पर क्या करना है? लाइन और फिगर बनाने के लिए लाइट पेन होते हैं, जो कि आजकल हम बड़ी बड़ी कंपनियों में देखते हैं एम्प्लॉय यूज़ करते हैं इसी तरह से। कोई भी बिल्डिंग वगैरह बनानी हो तो इस तरह से वो दिखाते हैं अपने प्रोजेक्ट को, ये ऐसे करेंगे हम, ये इस तरह से काम करेंगे। यह क्या एक पॉइंटर डिवाइस है? कैसी डिवाइस है? एक पॉइंटर। किस सबसे ज़्यादा यूज़ इसका देखो कहाँ होता है? कैड के कामों में। कैड के कामों में। कैड के कामों में आपसे पूछा जाए क्या यूज़ होता है सबसे ज़्यादा? Light pen. Okay friends, joystick. Joystick देखिए क्या है? जॉयस्टिक कंप्यूटर गेम्स खेलने के लिए हेल्पफुल होती है। और एक क्या है ये? पॉइंटिंग डिवाइस है, जैसे कि एक लाइट पेन है। सभी दिशाओं में ये क्या मूव कर सकती है? सभी दिशाओं में मूव कर सकती है। कर्सर के मूवमेंट को कंट्रोल भी करती है। आपसे पूछा जाए कर्सर के मूवमेंट को कौन कंट्रोल करता है? कौन करता है? जॉयस्टिक। कौन करता है? Joystick. Web camera. Web camera क्या काम करता है? इसका यूज़ क्या करते हैं हम? इंटरनेट पर। किसके लिए? फ़ोटो एंड वीडियोस अपलोड करने के लिए, जो कि आजकल बहुत डिपार्टमेंट, सॉरी, एक ऐसा काम चला हुआ है कि कोई भी फ़ोटो और वीडियो डालनी है तो हमें अपलोड करनी है किसी भी सोशल मीडिया की साइट पर, तो हम जो यूज़ क्या करते हैं? Web camera. Video conferencing and video calls के लिए भी वेब कैमरे का आजकल यूज़ होता है बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर। Digital camera. Digital camera, digital camera क्या है? ऑफलाइन इनपुट डिवाइस है। कैसी डिवाइस है? ऑफलाइन इनपुट डिवाइस। क्या करती है ये? खींची गई जो भी फोटो होती है उसको क्या है हम कंप्यूटर में डाल सकते हैं डिजिटल कैमरे की हेल्प से। इसका यूज़ कौन करता है? फोटोग्राफर। मैरिज वगैरह में वीडियो बनाई, फ़ोटो क्लिक की और वो फिर बाद में आके अपने कंप्यूटर्स में आके डाल लेते हैं फ़ोटो और फिर वो आगे एल्बम का काम यूज़ करते बनाते हैं। टच स्क्रीन, टच स्क्रीन क्या है? एक हमारी इनपुट डिवाइस है। इसको क्या हम टच करके निर्देश भी देते हैं और डाटा जो होते हैं इंस्ट्रक्शन भी देंगे हम टच करके और डाटा को इनपुट भी करते हैं। लाइक that जैसे कि हम अपने फ़ोन यूज़ करते हैं, laptop. Okay friends, O C R, O C R क्या फुल फॉर्म हो जाएगी? Optical character reader. Optical character reader. इसका यूज़ क्या होता है? कागज़ पर जो भी कुछ लिखा हुआ है उस पर नंबर या वर्ण उसको पढ़ा जा सकता है। इसमें लेटर, नंबर एवं क्या है ये पैसिकल सिंबल होते हैं।
अब आपसे पूछा जाए ओसीआर में क्या होता है? लेटर, नंबर और पैसिकल सिंबल होते हैं। बार कोड रीडर, आपसे पूछा जाए बार कोड रीडर क्या है? बीसीआर। बीसीआर की full form bar code reader. इसका यूज़ कहाँ होता है? जो भी हम प्रोडक्ट्स बाय करते हैं और ओरिजिनल हो तो उनके ऊपर क्या है? बार कोड बना होता है। उत्पादों पर बने हुए बार को पढ़ने के लिए स्कैन करके हम अपने उस प्रोडक्ट का प्राइस कंफर्म कर सकते हैं और इससे कंफर्म हो जाता है कि ये प्राइस क्या है, सॉरी ये प्रोडक्ट क्या है, ओरिजिनल है। इसका यूज़ कहाँ होता है? व्यावसायिक क्षेत्रों में अधिक होता है। आउटपुट डिवाइस, देखिए फ्रेंड्स अब हमारी क्या है, इनपुट डिवाइस कंप्लीट हो चुकी है। अब हमारी सेकंड जो हार्डवेयर की टाइप था वो था आउटपुट डिवाइस, वो है हमारा output device. Data and instruction को क्या अब रिजल्ट के रूप में शो करने के लिए जिस डिवाइस का यूज़ किया जाता है वो क्या होती है, आउटपुट डिवाइस। क्या होती है वो? आउटपुट। इनपुट में तो हम कुछ भी डाटा और इंस्ट्रक्शन इनपुट करते थे, डालते थे कंप्यूटर में, अब आउटपुट हम ले रहे हैं। जैसे हमने अब इसके देखिए आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी होती है, मॉनिटर। इनपुट तो हमने कर दिया, अब अब वो मॉनिटर से हम देख सकते हैं हमने क्या इनपुट किया है। इनपुट को सॉरी मॉनिटर को देखो क्या बोलते हैं, visual display unit, visual display unit V D U. आपसे पूछा जाए कंप्यूटर को और क्या कहा जाता है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। और मेन ये क्या है, एक मेन आउटपुट डिवाइस है। कंप्यूटर की मेन आउटपुट डिवाइस कौन सी हुई, मॉनिटर। मॉनिटर कंप्यूटर से जो भी रिजल्ट प्राप्त करता है उसको सॉफ्ट कॉपी के रूप में हमें क्या है, दिखाता है। हम उसके अंदर देख सकते हैं क्या कोई प्रॉब्लम है या नहीं। LCD liquid crystal display, liquid crystal display. LED light emitting diode, light emitting diode. Three D three dimensional. T F T thin film transistor. C R T monitor. Cathode ray tube, cathode ray tube. ये जो है हमारी मॉनिटर्स की ही टाइप है। और देखिए इनकी फुल फॉर्म भी मैंने आपको बताई है ताकि एग्ज़ाम में कंफर्म एग्ज़ाम में आए तो आप उसको अच्छे से कर सकें। L C D, L E D, three D, T F T, C R T monitor. Okay friends, अब है हमारा प्रिंटर। कंप्यूटर से जो भी हम सूचना को प्राप्त या डाटा जो भी होता है उसको हम क्या कागज़ पर प्रिंट करते हैं, वो किसकी हेल्प से करते हैं, प्रिंटर की हेल्प से। यह प्रिंटिंग डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक रूप में क्या है, स्टोर रहता है इसके अंदर।
क्या है? प्रिंटिंग डिवाइस का इलेक्ट्रॉनिक रूप में स्टोर कहाँ रहता है? प्रिंटर के अंदर। क्या है ये? Online output device. Online output device. Plotter. Plotter plotter क्या है? बड़ी ड्राइंग बड़ी ड्राइंग या जो कोई पिक्चर है उसको क्या करना है? बड़ी ड्राइंग या चित्र ड्रॉ करना है तो अब इसका यूज़ होता कहाँ है सबसे ज़्यादा? कंस्ट्रक्शन प्लान्स में। कुछ भी हमें प्लान्स करने हैं कंस्ट्रक्शन के, उसके अंदर होगा। मैकेनिकल थिंग्स के अंदर होगा, उसके ब्लूप्रिंट के बनाने के लिए। थ्री डी प्रिंटिंग भी हम इससे कर सकते हैं, किससे? प्लोटर की हेल्प से। अब इसका ज़्यादातर यूज़ होता कहाँ पे है? एक तो ऑटो कैड में, स्कैड में, कैम में। अब प्लोटर होते कितनी तरह के हैं? दो, drawn pen plotter, flat bed plotter. Okay friends, drawn pen plotter, flat bed plotter. Output device और कौन सी है हमारी? स्पीकर, साउंड्स को आउटपुट देने के लिए। साउंड्स को आउटपुट, साउंड्स हमने सुन ली है तो वो किसकी हेल्प से सुनते हैं हम? स्पीकर की हेल्प से। अब हमें फ़ोन में हम बात करते हैं तो हमें हमारे फ़ोन का स्पीकर ठीक है तो हम बात कर सकते हैं अच्छे से, कोई हमारी बात सुन सकता है, हम सुना सकते हैं। अदरवाइज स्पीकर काम नहीं कर रहा तो हम फ़ोन पर भी बात नहीं कर सकते। ओके फ्रेंड्स, अब देखिए कंप्यूटर के अंदर हार्डवेयर था, हार्डवेयर की टू टाइप्स हम कर चुके हैं, input and output. Third type है स्टोरेज, मेमोरी। मेमोरी क्या है? जिसमें क्या है डाटा और इंस्ट्रक्शन को क्या है किसी भी समय तक हम थोड़े समय तक ज़्यादा समय तक क्या है कलेक्ट करके रखा जा सकता है। कितने प्रकार के हैं? दो, प्राथमिक मेमोरी प्राइमरी, द्वितीयक memory secondary memory. Primary memory होती कौन सी है? मेन मेमोरी, इसे क्या है इंटरनल मेमोरी भी कहा जाता है। इंटरनल मेमोरी और मेन मेमोरी ये किससे जुड़ी हुई होती है? सीधी सीपीयू से। अब आपसे पूछा जाए कौन सी मेमोरी सीधी कंप्यूटर से जुड़ी हुई होती है तो प्राइमरी मेमोरी। यह प्रोसेसिंग और प्रोग्राम के जो इंस्ट्रक्शंस के लिए क्या करती है, डाटा को कलेक्ट करती है। फिर उसे इमीडिएट ही एक्सेस मेमोरी भी है, मतलब ये डाटा को कलेक्ट कर लिया तो ये उसी टाइम कलेक्ट कर लिया तो ये हमें ये एक्सेस होगी उसके अंदर, वो किस तरह की मेमोरी है, इमीडिएट भी उसी टाइम ग्रहण कर लेती है। यह सेमीकंडक्टर और फ्लिप फ्लॉप से मिलकर बनी है। आपसे पूछा जाए प्राइमरी मेमोरी किससे मिलकर बनी है, सेमीकंडक्टर और फ्लिप फ्लॉप से मिलकर बनी है।
अब ये देखिए प्राइमरी मेमोरी के टाइप कितने हैं। एक तो है RAM, random access memory, random access memory. अब रैंडम एक्सेस मेमोरी मतलब रैम भी कई तरह की है। कौन कौन सी है? एक तो एस रैम, एस रैम मतलब स्टेटिक रैम, रैम का मीनिंग हमें पता है random access memory. Static RAM, D RAM मतलब dynamic RAM, S D RAM, S D RAM मतलब देखो synchronous dynamic RAM, synchronous dynamic RAM. और कौन सी है? वी रैम। एक हो गई S RAM, D RAM, S D RAM, V RAM. V RAM का वोटोलाइट रैम। यह क्या है? इन नेटवर्क डिवाइस में हार्ड डिस्क के रूप में इसका यूज़ किया जाता है। ये क्या है? महँगी डिवाइस है, सॉरी महँगी मेमोरी है। आपसे पूछा जाए सबसे महँगी मेमोरी कौन सी है तो वी रैम। अब देखिए फर्स्ट थी हमारी रैम, सेकंड है हमारी रोम। रोम को क्या बोला जाता है? Read only memory, read only memory. अब इसके टाइप देखिए आगे, P ROM, P ROM programmer, programmer, programmable RAM, programmable RAM. EP ROM, EP ROM erasable programmable ROM. E E P ROM, E E P ROM electronic erasable programmable ROM. इसका यूज किया कहाँ जाता है सबसे ज़्यादा? मदरबोर्ड में। मदरबोर्ड में किसका ज़्यादा यूज़ किया जाता है? ई ई पी रोम का। अब देखिए रैम, रैम मतलब रैम रैंडम, रैंडम जो हमारी मेमोरी है वो देखिए रैंडम एक्सेस मेमोरी में क्या होता है, किस तरह का काम करती है। रैम में ऑल इंफॉर्मेशन क्या होती है? अस्थायी होती है। आपसे पूछा जाए रैम के अंदर किस तरह की इंफॉर्मेशन होती है, अस्थायी होती है। जैसे ही अब कंप्यूटर की लाइट, विद्युत जो है सप्लाई बंद हो गई ना, और जो भी हमारी उसके अंदर इंफॉर्मेशन थी वो क्या हो जाएँगी, नष्ट हो जाएँगी, वो सेव नहीं रहेगी। रैम क्या है? एक वोलेटाइल मेमोरी है। रैम किस तरह की मेमोरी है? वोलेटाइल। यह एक रीड राइट मेमोरी है। इनपुट डिवाइस के माध्यम से इसके अंदर इनपुट किया गया डाटा और प्रोग्रामिंग इंस्ट्रक्शंस क्या रहती हैं, वो अस्थायी रूप से रैम के अंदर ही कलेक्ट रहती हैं। किसके अंदर? रैम के अंदर। हमारी सेकंड है रोम।
यह एक फिक्स मेमोरी है। कैसी फिक्स? रैम होगी अस्थाई, नॉट फिक्स, रोम फिक्स। इसके अंदर इंस्ट्रक्शन जो है केवल क्या है, कंप्यूटर के द्वारा ही हम पढ़ सकते हैं। किसको? इंस्ट्रक्शंस को, निर्देशों को। कंप्यूटर सिस्टम में रोम मदरबोर्ड पर स्थित होता है। कंप्यूटर सिस्टम में रोम पूछा जाए कहाँ पर स्थित होता है? मदरबोर्ड पर। कंप्यूटर सिस्टम में मदरबोर्ड पर क्या स्थित होता है? रोम। ओके फ्रेंड्स, कंप्यूटर के फर्मवेयर के रूप में जाना जाता है। कंप्यूटर के फर्मवेयर के रूप में किसे जाना जाता है? रोम को। यह क्या करता है? डाटा और इंस्ट्रक्शन को चेंज इसका करना क्या संभव नहीं होता। जो है वो वैसे ही शो करेगा, उसको चेंज नहीं कर सकता। रैम और रोम दोनों कैसी है? एक सेमीकंडक्टर मेमोरी है। रैम और रोम कैसी मेमोरी है? सेमीकंडक्टर। एक सामान्य कंप्यूटर में रोम हार्डवेयर मदरबोर्ड पर स्थित होता है, जबकि बी आई ओ एस एक software है जिसे हार्डवेयर हार्डवेयर यानी रोम में स्टोर किया जाता है। ये एक देखिए इसका एक्सेप्शन है कि कंप्यूटर में जो रोम है एक हार्डवेयर मदरबोर्ड पर स्थित है, जबकि बी आई ओ एस एक जो software है उसी में क्या है, हार्डवेयर यानी जो रोम होता है उसको स्टोर किया जाता है। यहाँ पर रोम क्या मदरबोर्ड के ऊपर स्थित है और बी आई ओ एस जो software है उसके अंदर क्या उसको स्टोर किया जाता है। ये एक एक्सेप्शन है कि उसको मदरबोर्ड पर स्थित है। ओके, सेकेंडरी मेमोरी, द्वितीयक मेमोरी कौन सी है? देखिए सहायक मेमोरी के रूप में इसे जाना जाता है, हेल्पर मेमोरी के रूप में। इसकी स्टोरेज की क्षमता क्या होती है? अधिक होती है। इसकी प्रकृति कैसी है? स्थायी। स्थायी है तो मतलब नॉन वोलेटाइल है, नॉन वोलेटाइल। प्राइमरी मेमोरी क्या है? वोलेटाइल मेमोरी है। इसे कहाँ यूज़ किया जाता है? बैंकिंग स्टोरेज डिवाइस के अंदर और एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस के अंदर भी इसका यूज होता है। तो इनको सॉरी, इसे क्या है, बैंकिंग स्टोरेज डिवाइस या एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस कहा जाता है। किसे कहा जाता है? सेकेंडरी मेमोरी को। क्या कहा जाता है? Banking storage device, external storage device, कुछ भी बोल दीजिए। आपसे पूछा जाए बैंकिंग स्टोरेज डिवाइस किस मेमोरी को कहा जाता है, तो सेकेंडरी मेमोरी को कहा जाता है। इसका यूज़ कहाँ किया जाता है? डाटा के बैकअप के लिए। मतलब कोई भी चीज़ हमारे डाटा है वो डिलीट हो गया बाई चांस, तो बैकअप लाने के लिए वो क्या इसका यूज़ किया जाता है। Floppy disk, hard disk, CD की हेल्प से। किसकी हेल्प से? Floppy disk, hard disk, CD की। आप देखिए इसके टाइप, हार्ड डिस्क ड्राइव, इसे hard drive H D H D D के रूप में जाना जाता है। हार्ड डिस्क थी, ओनली हार्ड डिस्क बोल लो, hard disk drive H D D बोल लो, ठीक है, इसके रूप में जाना जाता है। एक या अधिक जो फास्ट स्पिनिंग डिस्क हैं उससे डिजिटल जानकारी को क्या है, रिकॉर्ड और रिपीट करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, चुंबकीय भंडारण का। किसी भी चीज़ को रिकॉर्ड और रिपीट करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है इसके अंदर, चुंबकीय भंडारण का। फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क देखिए, इसे डिस्केट के रूप में जाना जाता है। सूचना को कलेक्ट करने के लिए चुंबकीय भंडारण तकनीक का यूज़ होता है। मैग्नेटिक टेप है। ODD optical disc drive, ODD optical disc drive data को डाटा को पढ़ने व लिखने के लिए किसकी लेज़र लाइट का यूज़ होता है इसके अंदर। USB flash drive, USB flash drive, SD card, safety digital card, safety digital card, SSD solid state drive, solid state drive, cloud storage, punch card, data picker, ये सारे क्या थे हमारी सेकेंडरी मेमोरी के टाइप्स थे। अब हमारी देखिए हार्डवेयर की फोर्थ पार्ट है सीपीयू। सीपीयू, सीपीयू क्या है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है। कंप्यूटर के जो भी मेन काम होते हैं, मेन कार्यों को करने के लिए, इंपॉर्टेंट कार्यों के लिए क्या है, सीपीयू पूरा करता है। कौन पूरा करता है, सीपीयू। यह हार्डवेयर और software दोनों से ही इंस्ट्रक्शन लेता है। किनसे, हार्डवेयर और software दोनों से ही। फिर क्या है, प्रोडक्ट सॉरी प्रोडक्शन करता है, उत्पादन करता है, रिजल्ट बनाता है अपना। इसे procedure, central procedure, micro procedure भी कहा जाता है। Procedure, central procedure, micro procedure भी कहा जाता है। यह इनपुट व आउटपुट डिवाइस को, दोनों ही डिवाइस को देखो एक दूसरे से संवाद, मतलब इनपुट डिवाइस को आउटपुट डिवाइस से कुछ भी कंफर्म कर, सॉरी संवाद करना है, बात करनी है, तो वो एक दूसरे की मदद करता है। मतलब इनपुट कुछ भी रिजल्ट देगा तो वो पहले सीपीयू से फिर आउटपुट में जाता है, आउटपुट से पहले सीपीयू में, फिर इनपुट में। ओके फ्रेंड्स, सीपीयू को क्या है, कंप्यूटर का मस्तिष्क, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है, सीपीयू को। अब सीपीयू के घटक कितने हैं, दो, एएलयू और सीयू। एएलयू, सीयू। एएलयू को क्या बोला जाता है, arithmetic and logic unit, arithmetic and logic unit, और सीयू को बोला जाता है कंट्रोल यूनिट।
ए एल यू मतलब अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट क्या है? यह क्या करती है? एक तो अंकगणितीय और तार्किक, जो रीजनेबल काम होते हैं, जैसे जोड़ घटा गुणा भाग, सभी तरह के। तार्किक कार्य मतलब जो रीजनेबल रीजनिंग के होते हैं, उसमें क्या मुख्य रूप से एक तो डाटा, जो भी डाटा है उसको चयन भी करेंगे, फिर उसकी तुलना भी शामिल है। और ये क्या करता है? सी यू से, कंट्रोल यूनिट से डाटा और निर्देश को लेकर सूचना के रूप में कहाँ पे? मेमोरी के पास भेज देता है। किसके पास? मेमोरी के पास। अब सी यू क्या है? कंप्यूटर के जो सभी भाग है ना, उसकी कार्यप्रणाली को नियंत्रित और समन्वित करता है। इसमें प्रसंस्करण और भंडारण क्या है? शामिल नहीं होता। क्या नहीं होता? भंडारण इसमें शामिल नहीं होता। आंतरिक क्रियाओं को नियंत्रित भी कर लिया जाता है। A L U, A L U वह मेमोरी को संचालित करके फिर उन्हें क्या है? नियंत्रित कर लेगा। और ये क्या एक सेंड डिवाइस करती है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।